आज हम बनाने वाले हैं कुछ नया और डिफरेंट, खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होने वाला है और जब खासकर आपके घर में मेहमान आ जाए तब इस recipe को आप झटपट मिनटों में तैयार कर सकते हैं। देखिए, सबसे पहले आपको बाउल ले लेना है और बाउल के अंदर आप अपनी क्वांटिटी के हिसाब से मेदा ले लीजिए। साथ में इसके अंदर आप काली लौंजी और अजवाइन डाल दीजिए और स्वाद अनुसार नमक डाल दीजिए। साथ में इसके अंदर आपको डाल देना है सरसों का तेल या फिर आप घी भी डाल सकते हैं। और फिर उसके बाद हाथों की मदद से इन सारे मटेरियल को आपको अच्छी तरीके से मिला लेना है। आपने मैदे के अंदर तेल डालते हुए सुना है या घी डालते हुए सुना है? नहीं सुना है तो आज आप देख लीजिए। और उसके बाद मिलाने के बाद इसके अंदर आपको थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसको आटे की तरह गूंद कर तैयार कर लेना है। अब देखिए, सबसे पहले तो हमने तेल को अच्छी तरीके से मिला लिया है मैदे के साथ और फिर उसके बाद इसको हाथों की मदद से पानी डाल डाल कर इसको अच्छी तरीके से हम आटे की तरह गूंद कर तैयार करेंगे, जिस तरीके से आप आटे को गूंद कर तैयार करते हो। अब उसी तरीके से मैदे को गूंद कर तैयार कर लेना है। देखिए कितना बढ़िया तरीके से सॉफ्ट तैयार हुआ है, लेकिन इसको और ज़्यादा सॉफ्ट करने के लिए हम इसको सूती कपड़े से ढक कर रख देंगे, जिससे ये और भी बढ़िया तरीके से तैयार हो सके। उसके बाद हमने क्या किया है, दो आलू ले लिया है और कच्चा आलू लिया है। उसको क्या करेंगे, हम कटिंग करके तैयार कर लेंगे। बिल्कुल पतले पतले स्लाइसेस में तैयार करना है और एक फ्रेंच फ्राइज का इसको शेप दे देना है इस तरीके से। देखिए, और बढ़िया दो आलू को हमने तैयार कर लिया है। इसको अच्छे पानी से वॉश कर लेंगे, धो लेंगे और इसको भी सूती कपड़े में हम लपेट कर रख देंगे और इसको करीबन पाँच से दस मिनट के लिए रख दीजिए। और उसके बाद इसी बीच हम क्या करेंगे, जो हमारा जो मैदा है वो भी तैयार हो चुका है। देखिए कितना ज़्यादा सॉफ्ट हो चुका है। अब हम इसको क्या करेंगे, सहलाएंगे थोड़ी देर के लिए और इसको मनाने की कोशिश करेंगे कि ये recipe अच्छे से तरीके से बनकर तैयार हो जाए। उसके बाद अब देखिए हम इसको बढ़िया तरीके से तैयार करने वाले हैं। तो इस तरीके से रोल करने के बाद इसको हम अलग-अलग टुकड़ों में बांट लेंगे इस तरीके से, ताकि जो हर एक पीसेस का टुकड़ा हो वो बढ़िया तरीके से तैयार हो जाए। तो इसी तरीके से आपको बांट लेना है। और लगभग हमने सारे पीसेस को कंप्लीट कर लिया है, इसको एक बाउल के अंदर ट्रांसफ़र कर दिया है और चॉप बोर्ड पे हम इसको तैयार करेंगे। थोड़ा सा आप आटा ले लीजिए या फिर मैदा ले सकते हैं। उसके बाद आप इसको पापड़ की तरह तैयार कर लीजिए बेल कर। और देखिए हम कितना बड़ा इसको बनाकर तैयार करने वाले हैं। अभी तो ये पतले से स्लाइसेस हैं और अभी देखिए कितना बड़ा हमने तैयार किया है इसको। और इसी तरीके से आपको पापड़ की तरह बेल कर तैयार कर लेना है। उसके बाद आपको एक चाकू लेना है। चाकू की मदद से क्या करना है, इसके पतले पतले जो स्लाइसेस हैं साइड साइड में वो हटा लेना है इस तरीके से। ये देखिए कुछ इस तरीके से आपको हटा लेना है। और देखिए हमने पापड़ का शेप बिल्कुल पतले तरीके से तैयार किया है। देखिए कितना ज़्यादा पतला है। तो इसी तरीके से आपको भी तैयार कर लेना है। जब आपको इस recipe को बनाना है तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होने वाला है और ज़्यादा मेहनत भी नहीं है दोस्तों, आप झटपट मिनटों में तैयार कर लोगे। बनाने में बहुत ही ज़्यादा मज़ा आने वाला है, एंजॉय करके आप बना सकते हैं इस recipe को। और देखिए इस तरीके से हम हटाना शुरू कर दिए। उसके बाद हमें थोड़ी देर के लिए तेल गर्म होने के लिए छोड़ दिए थे और जैसे तेल गर्म हुआ हमने क्या करा, सारे मैदे के जो हमने सेब दिया था वो सारे नमकीन को हमने ट्रांसफ़र कर दिया। अब देखिए कितना फुली फुली कचौड़ियाँ ये तरीके से बनकर तैयार होने वाली है, यानी ये छोटी कचौड़ी होने वाली है। इसको एक्चुअली में हम कहते हैं नमकीन, लेकिन आपके एरिया में इसको किस नाम से जाना जाता है ये आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। लेकिन फ़िलहाल अभी हम छोटे कचौड़ियों के नाम से भी इसको हम कह सकते हैं, क्योंकि ये इतनी ज़्यादा फुली फुली जब बनकर तैयार हो रही है और खास्ता है इतना बढ़िया, तो हम इसको छोटा कचौड़ी के नाम से भी जान सकते हैं। उसके बाद देखिए हम इसको अच्छी तरीके से लाल करने की कोशिश करेंगे और जैसे ये लाल हो जाता है तो इस तरीके से इसको हम निकाल लेंगे। पहले तो हम इसके अंदर से जितने भी ऑयल हैं, तेल है, उसको निकालने की कोशिश करेंगे और फिर उसके बाद जैसे ये लाल हो जाता है तो इसको हम एक प्लेट के अंदर ट्रांसफ़र कर देंगे और थोड़ी देर के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। लेकिन इसी बीच हम क्या करेंगे, एक बाउल के अंदर हमें क्या करना है, थोड़ी सी दही ले लेनी है, साथ में इसके अंदर मिर्च पाउडर डाल देना है और साथ में काली मिर्च पाउडर और थोड़ी सी हल्दी डालना है। हल्दी डालने से क्या होगा दोस्तों, ये जो क्रंची का स्वाद आने वाला है ना वो टेस्टी होने वाला है। और थोड़ी सा नमक डाल देना और इसके अंदर कॉर्नफ्लावर डाल देना। अगर आपके पास कॉर्नफ्लावर नहीं है तो मैदा डाल दीजिए और उसके बाद सारे मटेरियल को आप अच्छी तरीके से मिला लीजिए। उसके बाद जो आपने आलू तैयार किया था वो आलू आपको डाल देना है इसी बाउल के अंदर। देखिए आलू बिल्कुल ड्राई हो चुका है बढ़िया तरीके से, लेकिन दही के साथ इसको मिलाकर हम तैयार करने वाले हैं और ये बनकर तैयार होने वाला है बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, बच्चों का फेवरेट फ्रेंच फ्राइज़ और घर पर मिनटों में आप इसे तैयार कर सकते हैं। मात्र आपके पास कॉर्नफ्लावर होना चाहिए। कॉर्नफ्लावर से क्या होगा, ये बहुत ही ज़्यादा खास्ता और यमी बनकर तैयार होने वाला है। नहीं तो आप मैदा भी डाल सकते हैं, मैदा से ये ऐसा कलर निकल कर आने वाला है। और देखिए कितना ज़्यादा टेस्टी लग रहा है देखने में। और कुछ इस तरीके से हमने डेकोर करके आपके सामने शोकेस किया है। अब देखिए कितना बढ़िया तरीके से ये सब हुआ है आपके सामने। तो देखिए मैदा की इस रेसिपी को आप बनाकर रख सकते हैं और चाय के साथ आप इसका सेवन कर सकते हैं। एंड आपके घर में जब मेहमान आ जाए तो आप इस रेसिपी को बना सकते हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होने वाला है। और बच्चों के लिए आप इस तरीके से आलू का ये रेसिपी तैयार कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर करना। अपना कीमती समय देने के लिए थैंक यू सो मच दोस्तों। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में नई चटपटी रेसिपी के साथ। उसके लिए चैनल पर नए हो तो चैनल को ज़रूर फॉलो कर लेना।